Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे हींग के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। जरा सी हींग पानी में घोलकर जले हुए स्थान पर लगाने से शीघ्र ही जलन बंद हो जाती है और फफोला भी नहीं होता। उल्टी के इलाज में हींग का उपयोग। पाँच ग्राम भुना हुआ हींग, चार चम्मच अजवाइन, बीज सहित दस मुनका, स्वादानुसार काला नमक, सबको कूट पीसकर चौथाई चम्मच नित्य तीन बार लेने से उल्टी होना, जी मचलना आदि ठीक हो जाते हैं। पेट दर्द, गैस, डकारें आने पर हींग को गर्म पानी में घोलकर नाभि के आसपास लेप करें तथा भुना हुआ हींग आधा ग्राम किसी भी चीज़ के साथ खाने से काफ़ी लाभ होता है। इसके सेवन से भूख बढ़ती है। यदि पेट दर्द वायु रुकने से हो तो दो ग्राम हींग आधा किलो पानी में उबालें, चौथाई पानी रहने पर इसे गर्म गर्म ही पिए। हींग को घी में सेंक कर पीस कर गर्म पानी में घोलकर दर्द वाले स्थान पर लेप करने से दर्द ठीक हो जाता है। बालानारू के इलाज में हींग का उपयोग। 60 ग्राम मोठ के आटे में दो चने भर हींग मिलाकर पानी में घोलकर गर्म करें। जब लई जैसा हो जाए तो इसे उतार कर बाला या नारू पर इसकी पट्टी बांधें। इस पुलटी से बाला का सूत सा निकल जाएगा। जरा सी हींग व मीठा सोडा, चार चम्मच सौंफ सबको पीसकर एक चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ फेंकी लेने से कब्ज दूर हो जाती है। मोतियाबिंद के इलाज में हींग का उपयोग। सौंफ, बच, हींग और सौंठ सब समान मात्रा में लेकर पीस लें। इसकी चौथाई चम्मच नित्य प्रातः शहद मिलाकर सेवन करें। एक माह निरंतर सेवन करने से काफ़ी लाभ होगा। हींग को पानी में घोलकर सूंघने से आधे सिर का दर्द ठीक हो जाता है। हींग, छोटी हर, सेंधा नमक, अजवाइन ये सब समान मात्रा में मिलाकर पीस लें। एक चम्मच नित्य तीन बार गर्म पानी के साथ फेंकी लेने से अपच ठीक हो जाती है। Okay friends, thanks for watching this video.